नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Harshit Dwivedi और मैं आपका स्वागत करता हूं अपनी इस वीडियो में। बात करेंगे दोस्तों hathras gangrape case के बारे में, शुरू से लेके एंड तक इस केस में क्या हुआ और इसके आफ्टरमाथ में क्या-क्या हो रहा है, ये सारी बातें मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे ग्राउंड जीरो रिपोर्टिंग की अनुज कुमार जी ने। अनुज कुमार जी का एक आर्टिकल छपा था अभी सैटरडे के एडिटोरियल में, तो वहाँ पे जो जो चीज़ें लिखी हैं उनके हिसाब से और कुछ और जगहों से जो कुछ भी कंटेंट निकल पा रहा है सब कुछ निकाल के मैं आपको बताऊंगा। तो पूरा इंसिडेंट किस तरीके से आगे बढ़ा, इसके अगेंस्ट क्या-क्या रिएक्शन आए, किन किन लोगों के अरेस्ट हुए, क्रेमेशन किस तरीके से किया गया, चीफ मिनिस्टर साहब का क्या बोलना है, story of discrimination, rape laws India में कैसे काम करते हैं, इनके लिए पनिशमेंट्स क्या-क्या हैं और डिस्कशन क्या हुआ रेप लॉज पे, पूरा डिटेल्ड एनालिसिस। थोड़ा सा सेंसिटिव टॉपिक है दोस्तों यहाँ पे, तो कुछ सेंसिटिव इंफॉर्मेशन भी है, बट मैं वो बताऊंगा, कहीं ना कहीं उसको बताना ज़रूरी है, क्योंकि इन चीज़ों पे दबा के या ना बात करके कुछ होने वाला नहीं है। तो आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दबा लीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए। वीडियो की नोटिफिकेशंस के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे पीडीएफ वगैरह भी मैं देता रहता हूँ। साथ-साथ आप इंस्टाग्राम पे फॉलो करके अपने जो भी डाउट्स वगैरह हैं क्लैरिफाई कर सकते हैं। जो भी आपके जेन्युइन डाउट्स हैं आपकी प्रिपरेशन से रिलेटेड, जितना जल्दी हो सकेगा मैं उतना जल्दी आपको जवाब देने की कोशिश करूंगा। 19 साल की एक बच्ची बोलूंगा मैं, चूंकि 19 साल की वुमेन, अब टेक्निकली तो 18 साल से बड़ी लड़की की शादी हो सक-, हो चुक-, हो सकती है, तो आप उसको वुमेन बोल सकते हो, लेकिन फिर भी बच्ची ही होती है, क्योंकि एक 18-19 साल के बच्चे में या बच्ची में ज़्यादा दिमाग या फिर आप कह लो बहुत ज़्यादा मैच्योरिटी नहीं होता, कहीं ना कहीं एक बचपना होता है। तो भाई अपने फैमिली मेंबर्स, उसके फैमिली मेंबर्स तो उसको याद करेंगे ही, ठीक है ना, वो उनके बीच में रह रही थी। 14 सितंबर को एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ। उस इंसिडेंट के बाद इस बच्ची को अलीगढ़ के जेएन जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज और हॉस्पिटल ले जाया गया। वहां से उसको न्यू दिल्ली के सफदरजंग हॉस्पिटल लेके जाया गया और 29 सितंबर को उसकी मृत्यु हो गई। 14 सितंबर को ये भयानक इंसिडेंट हुआ है और 29 सितंबर को लड़ते लड़ते वो हमें छोड़ के चली गई। और on the early hours of 30 सितंबर, यानी 29 सितंबर जब उसकी मृत्यु हुई, उसको वापस लेके आया गया, तो 30 सितंबर की सुबह 2:30 बजे उसका क्रिमेशन कर दिया गया। और क्रिमेशन पे एक बहुत बड़ा, आप देखिए ये जो केस है इतनी फायर पकड़ा इस केस ने, वो तब खासकर पकड़ा कि क्रिमेशन के समय पे एक बहुत बड़ा यहाँ पे एक सवाल उठ के आया है कि क्या उसके फैमिली मेंबर से परमिशन ली गई क्रिमेशन लेने के समय। तो डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटीज ने बोला कि हाँ भाई परमिशन ली गई है, लेकिन बाद में फैमिली मेंबर्स ने बोला कि भैया हमसे कोई परमिशन नहीं ली गई, और जब उसका क्रिमेशन हो रहा था तब गांव के किसी भी फैमिली के मेंबर को अपने घर से बाहर निकलने की आज़ादी नहीं थी। मतलब उस बच्ची की जो फैमिली थी वो फैमिली मेंबर्स भी घर के बाहर नहीं आ सकते, और उस गांव के जितने भी घर थे उनका कोई भी मेंबर बाहर नहीं आ सकता। अगर बाहर आएगा तो मैन हैंडलिंग हो रही थी, पुलिस वाले वहां पे जबरदस्त पहरा दे रहे थे, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है।
एक कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन की बहुत ही आप कह सकते हैं दुखद कहानी है। 14 सितंबर 2020 को ये इंसिडेंट हुआ। ये 19 साल की बच्ची अपनी मम्मी के साथ और अपने भाई के साथ कैटल फॉडर को कलेक्ट करने के लिए खेतों में गई। खेत इनके घर से ज़्यादा दूर नहीं होते। जब आप विलेज में रहते हो तो आपके जो घर होते हैं वो आपके खेतों के पास ही होते हैं। इस कहा जाता है कि इस विक्टिम की गर्दन पे जो दुपट्टा होता है, नॉर्मल घर जो गर्ल्स अपनी ड्रेस पहनती है उनमें दुपट्टा होता है, उस दुपट्टे को इस नेक के चारों तरफ दबा के इसको खींचते हुए लेके गए, तो उसके खींचने के केस में शायद इसकी स्पाइनल कॉर्ड में बहुत ज़्यादा इंजरी आई है और ये कहा जा रहा है कि this Dalit girl was allegedly gang raped by four men from the Thakur caste. तो एक upper caste versus lower caste की ये कहानी है। ये इल्ज़ाम लगाया गया है कि चार लोगों ने इसका रेप किया। ये चार लोग कौन-कौन हैं इनके बारे में भी मैं भी आपको बताऊंगा, सब कुछ इस आर्टिकल में लिखा है। ओके, इस इंसिडेंट के बाद सीवियर स्पाइनल कॉर्ड इंजरी हुई है। कहीं ना कहीं हो सकता है स्ट्रैंगुलेट करते वक्त, यानी उसका गला घोंटते वक्त हो सकता है कि उस लड़की के दांतों से उसकी जीभ कट गई हो, तो उसकी जीभ पे भी बहुत ज्यादा डैमेज के मार्क्स हैं। जब हॉस्पिटल गई, जब ये जवाहरलाल नेहरू जो हॉस्पिटल है आपका अलीगढ़ में, वहां पे गई तो वहां के जो डॉक्टर्स ने जो भी इनका मेडिकल चेकअप किया था उसमें ये बात बोली गई। फिर ये भी है, ऑब्वियस सी बात है, the accused had also tried to strangulate the girl as she resisted the rape attempt. Okay, आप देखोगे कि माँ और बेटी फील्ड गए, उसका भाई भी फील्ड गया और भाई किसी वजह से वापस आया घर पे, तो माँ और बेटी अकेले रह गई। बेटी एकदम से गायब हो गई, माँ उसको ढूंढने लगी। थोड़ी देर बाद बेटी एक बहुत ही घायल अवस्था में खेतों में पड़ी हुई मिली। जब ऐसा हुआ तो ऑब्वियस सी बात है उस बच्ची को लेके जाया गया चांदपा पुलिस स्टेशन में। तो किसी तरीके से मोटरसाइकिल पे बैठ के जो माँ और उनका जो एल्डर सन था और वो अपनी बहन को चांदपा पुलिस स्टेशन लेके पहुंचा। जब चांदपा पुलिस स्टेशन लेके पहुंचे तो at the very first instance इनकी कंप्लेंट्स को लिखा नहीं गया। मोस्ट प्रॉब्ली ऐसा इल्ज़ाम लगाया जा रहा है पुलिस पे कि ये चूंकि एक हायर कास्ट के पर्सन के ऊपर इल्ज़ाम लग रहा था तो शायद वो कंप्लेन को रजिस्टर करने में समय ले रहे थे। लेकिन शायद पुलिस वालों ने इनसे कहा कि आप पहले बच्ची को हॉस्पिटल लेके जाइए, तो हॉस्पिटल ले जाके जाया गया, हाथरस तक लेके गए। अब देखिए ये जो इवेंट हुआ है ये गांव में हुआ है। गांव से हाथरस के डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स में पहुंचे, वहां पे प्रॉपर हॉस्पिटल फैसिलिटीज नहीं है, तो जो नियरेस्ट हॉस्पिटल था वो था आपका अलीगढ़ में, जिसका नाम था Jawaharlal Nehru medical college and hospital. तो वहां तक पहुंचने में ही इनको दो घंटा लग गया। ठीक है, किसी तरीके से एम्बुलेंस बुलाई घर वालों ने और ये उस बच्ची को लेके वहां तक पहुंचे। अभी इसके बाद से जो वर्जन्स निकल के आ रहे हैं कि एक्चुअली में ऑन ग्राउंड क्या हुआ, ये दो अलग-अलग वर्जन्स निकल के आ रहे हैं। एक वर्जन है फैमिली का और एक वर्जन है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का। फैमिली का वर्जन क्या बोलता है कि इस बच्ची का गैंग रेप हुआ है और चार लोग इस गैंग रेप में इन्वॉल्व हैं।
इन चार लोगों के नाम है संदीप, रवि, राम सिंह और लवकुश। अब यहाँ पे जो मदर का वर्जन है, मदर का वर्जन जो विक्टिम है, उसकी मां का यह कहना है कि चारों लोग इन्वॉल्व थे, दो लोग ने गैंगरेप किया और शायद दो लोग मां को देख के भाग गए। वहीं पे जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है, अब बहुत सारा ह्यू एंड क्राई हुआ। जब ये हॉस्पिटल लेके पहुंचे, पुलिस पहुंचे, तो पुलिस चौकी में वो बच्ची, उसको तो चोट लगी थी, तो उसने अपनी जो भी खराब अवस्था थी उसमें जो कुछ भी थोड़ा बहुत स्टेटमेंट दिया उसको रिकॉर्ड किया, माँ ने स्टेटमेंट दी उसको रिकॉर्ड किया, और इन स्टेटमेंट्स के आधार पे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन क्या बोल रही है कि नहीं भाई चार के चार लोग इन्वॉल्व नहीं थे, केवल संदीप इन्वॉल्व था। तो यहां पे एक इल्जाम लग रहा है पुलिस के ऊपर कि कहीं ना कहीं इन लोगों को बचाने की कोशिश की जा रही है। और किस तरीके से बचाने की कोशिश की जा रही है कि फैमिली बोल रही नहीं भाई चार के चारों लोग गैंग रेप में इन्वॉल्व थे, और जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन बोल रहा है कि नहीं भाई चार के चार इन्वॉल्व नहीं थे, एक संदीप इन्वॉल्व था। अब यहां पे दो लोग बहुत न्यूज में आ रहे हैं। एक है विक्रांत वीर साहब जो कि सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस थे हाथरस के, अभी इनको भी इनकी जगह से सस्पेंड कर दिया गया है। और दूसरे जो न्यूज में आ रहे हैं वो है भैया आपके डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जिनका नाम है प्रवीण लक्षकर। विक्रांत वीर साहब से जब ये सवाल पूछा गया कि भाई 29 सितंबर को जब इस बच्ची की मृत्यु हुई तो आपने इतनी रात में इसका दाह संस्कार क्यों किया, तो वीर सिंह साहब क्या बोलते हैं कि भैया इस इलाके में दाह संस्कार रात में होते हैं, ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, और हमने दाह संस्कार करने से पहले फैमिली से परमिशन ली है। अभी फैमिली बोल रही कि हमने कोई परमिशन दी नहीं है, जो भी हमसे लिखवाया गया है वो जबरदस्ती हमको डरा धमका के लिखवाया गया है। उसके बाद विक्रांत वीर जो कि सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस थे हाथरस के, उन्होंने यह भी बोला कि हम किसी भी तरीके से एक्यूज्ड को बचाने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, क्योंकि अगर हम एक्यूज्ड को बचाने की कोशिश कर रहे होते तो scheduled caste and scheduled tribes prevention of atrocities act के अंदर हम एक एफआईआर को रजिस्टर ही नहीं करते। और कहीं ना कहीं एसएचओ लोगों के कॉन्फिडेंस को नहीं जीत पा रहा था, इसलिए मैंने एसएचओ का भी ट्रांसफर कर दिया वहां से। तो विक्रांत वीर साहब इस चीज को जस्टिफाई कर रहे हैं कि हम अपना काम सही से कर रहे हैं। 29 सितंबर की रात में या कह लीजिए 30 सितंबर की सुबह पे जब दाह संस्कार हुआ तो उसको भी विक्रांत वीर साहब ने डिफेंड किया, लेकिन आप देखोगे कि विक्रांत वीर साहब को 2 अक्टूबर को सस्पेंड करता दिया गया। आप सोचिए 14 सितंबर को यह इवेंट होता है, 14 सितंबर को इस इवेंट की रिपोर्टिंग उतने प्रोएक्टिव तरीके से नहीं होती है। धीरे धीरे जैसे जैसे ये केस बढ़ता है, इस इंसिडेंट की रिपोर्टिंग तेजी से आगे बढ़ती है। 29 सितंबर को जब यह दाह संस्कार वाला केस हुआ और जबरदस्ती उसकी बॉडी का दाह संस्कार कर दिया गया बिना किसी लास्ट राइट्स के, बिना फैमिली वाले को, आप सोचिए एक बच्ची का आप दाह संस्कार कर रहे हो, उस दाह संस्कार में ना उसकी माँ प्रेजेंट है, ना उसके पिताजी प्रेजेंट है, ठीक है, ना उसके घर का कोई और मेंबर प्रेजेंट है, ये लोग प्रेजेंट ही नहीं और आपने दाह संस्कार कर दिया। अरे भाई दाह संस्कार तो घर के मेंबर्स करते हैं ना, तो इनके एब्सेंस में आपने दाह संस्कार कर दिया, इतनी जल्दी आपको क्या जरूरत थी दाह संस्कार करने की? कुछ रिपोर्टर्स थे जो ऑन ग्राउंड इस चीज की रिपोर्टिंग कर रहे थे।
लेकिन कहीं ना कहीं ये तो हमको मानना ही पड़ेगा कि पुलिस और डिस्ट्रिक्ट प्रशासन, चाहे वो सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस हो, चाहे वो थानेदार हो, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हो, वो ज़्यादातर केस में करते वही हैं जो स्टेट गवर्नमेंट है। तो कहीं ना कहीं अगर इतनी तेजी से दाह संस्कार किया था तो कुछ ना कुछ गड़बड़ थी और तब से इस केस ने आग पकड़ ली मीडिया में और बहुत तेजी से इसकी रिपोर्टिंग हो रही है। और जब स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर पड़ा तो भैया स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर जब प्रेशर पड़ता है तो उनके पास बेस्ट चीज होती है कि या तो आईएएस को या आईपीएस को सस्पेंड कर दो। तो विक्रांत वीर साहब को 2 अक्टूबर को सस्पेंड कर दिया गया। उसके बाद एक और सनसनीखेज चीज हुई, 1 अक्टूबर को एक वीडियो ये वायरल गई प्रवीण लश्कर जी की, जहां पे जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं वो इस एक्यूज्ड फैम, ये जो विक्टिम फैमिली है, इस विक्टिम फैमिली के घर पे जाके बैठ के बातचीत करके आप प्यार से धमकाने की कोशिश कर रहे हैं कि नहीं भाई आप इन मीडिया वालों के चक्कर में मत पड़ो, ये मीडिया वाले तो कल चले जाएंगे, हम यहीं रहेंगे। तो कहीं ना कहीं एक इनडायरेक्ट धमकी है, प्यार से धमकी देने वाली बात होती है, ये करते नजर आए। फिर कुछ और स्टेटमेंट्स निकल के आए। जो प्रशांत कुमार है एडीजी लॉ एंड ऑर्डर, उन्होंने बोला कि विक्टिम का रेप नहीं हुआ, विक्टिम की बॉडी में किसी भी प्रकार का कोई सिमिन पाया नहीं गया। अब आप देखोगे कि जो जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज है, जो मेडिकल सुप्रिंटेंडेंट है इस मेडिकल कॉलेज के हारिस खान जी, हारिस खान जी का यह बोलना है कि ये जो मेडिकल और फॉरेंसिक एग्जामिनेशन हुआ इस बच्ची का वो 22 सितंबर को हुआ। सोचिए 14 सितंबर को इवेंट हुआ है और मेडिकल और फॉरेन एग्जामिनेशन कब हो रहा है? 22 सितंबर को हो रहा है। तो नेचुरली यहां पे सवाल उठेगा कि अगर उस बच्ची का रेप हुआ था तो आपने 72 घंटे के अंदर अंदर ये एग्जामिनेशन क्यों नहीं कराया? क्योंकि देखिए रेप केसेस में 72 घंटे क्या है, जितना जल्दी हो सके वो मेडिकल एग्जामिनेशन उतना जल्दी करा देना अच्छा होता है, इससे एक प्रॉपर इंक्वायरी बैठ पाती है। क्योंकि जैसे जैसे समय बीतता जाता है जो फिजिकल एविडेंसेस हैं वो गायब होते जाते हैं, लेकिन इस चीज में डिले हुआ। तो अब यहां पे एक व्यू पॉइंट दिया जा रहा है। मेडिकल अथॉरिटीज ने इनका फॉरेन एग्जामिनेशन, फॉरेंसिक एग्जामिनेशन तब किया जब विक्टिम ने इस रेप केस के बारे में बताया 22 सितंबर को, ऐसा पुलिस का बोलना है। तो पुलिस से नेचुरली सवाल पूछा जाएगा कि आपने क्यों नहीं बोला मेडिकल सुपरिटेंडेंट को मेडिकल एग्जामिनेशन करने के लिए। आप सोचिए कितनी तगड़ी चीज चल रही है। 14 सितंबर को उस बच्ची का रेप हुआ है, 22 सितंबर को आप मेडिकल एग्जामिनेशन कर रहे हो, जब वो विक्टिम की फैमिली बता रही है और विक्टिम बता रहा है कि हाँ भाई इनका रेप हुआ है, पुलिस भी तो बोल सकती थी कि आप मेडिकल एग्जामिनेशन करो, पुलिस ने क्यों नहीं बोला मेडिकल एग्जामिनेशन करो? पुलिस को पता है, जब पुलिस के सामने गए थे ये लोग, इनकी माँ और उसका बड़ा भाई और बच्ची को लेकर, तो क्या उन्होंने पुलिस को नहीं बताया होगा कि ये चीजें हुई हैं? तो यहाँ पे विक्रांत वीर साहब चीजों को जस्टिफाई कर रहे हैं कि देखिए सिस्टमैटिक गैप्स तो होते ही रहते हैं, ये सब चीजें तो होती रहती हैं, हमसे गलतियां हो गई हैं, उसके लिए हम माफी मांगते हैं। शाहिद सिद्दीकी जो कि प्रिंसिपल हैं जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज के, इन्होंने कहा क्या बोलना है, इन्होंने ये बोलना है कि जब वुमेन हमारे पास आई तो उसकी सर्वाइकल स्पाइन में फ्रैक्चर था, उसकी टंग में गैश था, तो हमने उस चीज को चेक किया, लेकिन हमको ना माने और ना ही हमको विक्टिम ने यह बताया कि कोई सेक्सुअल असॉल्ट हुआ है। अगर हमको बताया होता तो हम एग्जामिनेशन करते, हमें किसी ने बताया ही नहीं, ना हमें मां ने बताया, ना हमें विक्टिम ने बताया, ना हमें पुलिस ने बताया, तो हमने सेक्सुअल असॉल्ट के लिए किसी भी तरीके की इंक्वायरी की नहीं।
तो पुलिस का ये बोलना है और जो मेडिकल स्टाफ है, ये जो अलीगढ़ में हॉस्पिटल था, उसका ये बोलना है कि हमको इस रेप के बारे में 22 सितंबर को बताया गया, इसलिए हमने 22 सितंबर को फॉरेंसिक एग्जामिनेशन किया। अभी 14 सितंबर से 22 सितंबर तक फॉरेंसिक एग्जामिनेशन हुआ ही नहीं रेप का। जो बाकी इंजरीज लगी थी उस बच्ची की, उसको देखा जा रहा था। तो कहीं ना कहीं बहुत क्लियर तरीके से एक फाउल प्ले यहाँ पे दिखता हुआ नजर आ रहा है। जो लोग इन्वॉल्व हैं, ऐसा कहा जा रहा है कि जो एलिजेडली इन्वॉल्व है हीनियस क्राइम है, अब चूंकि क्राइम हुआ है तो जब तक जुडिशरी अपना प्रोनाउंसमेंट नहीं देखी देती तब तक पब्लिक में से भाई कोई नहीं बोल सकता कि भाई हाँ सच में हुआ है या नहीं हुआ है, तो एलिजेडली बोल रहा हूं मैं। तो चार लोगों के ऊपर इल्जाम लगाए जिनका नाम है संदीप, रवि, राम सिंह और लवकुश। अभी संदीप और लवकुश तो 18-19 साल के हैं और संदीप के जो दो अंकल हैं वो थर्टीज में हैं और दोनों की शादी हो चुकी है, जिनका नाम है रवि और राम सिंह। अभी इनके घर में कोई लेडी ये मानने को तैयार ही नहीं है कि हमारे मर्दों ने कुछ गलत किया है या कुछ भी हुआ है, उल्टी सीधी बातें, वो कुछ सुनने को तैयार नहीं है। अब इस विलेज में अगर बात की जाए दोस्तों, तो इस विलेज में ऑलरेडी कास्ट के नाम पे बहुत सारा डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है और आज की डेट में जब हम 2020 में चल रहे हैं तब भी कास्ट डिस्क्रिमिनेशन यहां पे चालू है। ये जो बच्ची थी ये वाल्मीकि कम्युनिटी की थी। अब ये जो ऑटोप्सी है, ऑटोप्सी में injury to the cervical spine by blunt force trauma ये निकला है। बट देखिए ऑटोप्सी ने क्या बोला, जो विक्टिम की मृत्यु हुई है वो हुई है injury to the cervical spine by blunt force trauma की वजह से हुई है और इसको जो स्ट्रैंगुलेट करने का अटेम्प्ट था उसकी वजह से उसकी डेथ नहीं हुई है। और जो फाइनल पोस्टमार्टम रिपोर्ट निकल के आई है उसने बोला है old tears in private parts but no rape. लेकिन भैया ये काफी बाद में हुआ है, ठीक है ना, ये जो फाइनल पोस्टमार्टम रिपोर्ट निकल के आई काफी बाद में हुई है और उसका जो एलिजेड रेप हुआ था वो 14 सितंबर को हुआ था। और रेप का जैसा कि मैंने आपको बताया फॉरेंसिक एग्जामिनेशन जल्दी होना चाहिए, मोस्ट प्रॉब्ली 72 घंटे के अंदर होना चाहिए। उस समय से आप देखें एक ऑर्गेनाइज्ड कैंपेन चल रहा है सोशल मीडिया पे, जिसको यूपी की एडमिनिस्ट्रेशन चला रही है ऐसा बोला जाता है। यूपी के जो इंफॉर्मेशन और पब्लिक रिलेशन के जो लोग हैं वो चला रहे हैं और इस रेप को फेक न्यूज की तरह बताया जा रहा है, ठीक है। ऐसा बोल रहे हैं प्रशासन के लोग कि कास्ट टेंशन्स को कुछ लोग भड़काने के लिए इस 19 साल की बच्ची का जो मौत है उसको रेप की तरह दिखाने की कोशिश की जा रही है, बट एक्चुअली में ये रेप है नहीं, ऐसा बहुत से लोग यहाँ पे बोल रहे हैं। बहुत से लोग क्या बोल रहे हैं, जो प्रशासन है वो इसको इस तरीके से दिखाने की कोशिश कर रहा है। मोस्ट प्रॉब्ली यहाँ पे जो यूपी का प्रशासन है वो एक गलत सीन में ना आ जाए, क्योंकि देखिए ये जो लोग हैं जिनके ऊपर इल्जाम लगाया जा रहा है ये ठाकुर कास्ट के लोग हैं। जो योगी आदित्यनाथ जी हैं वो भी ठाकुर कास्ट के हैं।
जो एक अक्टूबर को वीडियो निकल के आई जहां पे हाथरस के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट प्रवीण लश्कर साहब फैमिली को ये बोलते हुए नजर आ रहे हैं कि अपने स्टेटमेंट को चेंज कर दीजिए, मीडिया तो रहेगी नहीं, हम रहेंगे। तो इन सब चीज़ों से पता चल रहा है कि कहीं ना कहीं सच्चाई को यहाँ पे दबाने की कोशिश की जा रही है। लेकिन जब सरकार पे प्रेशर पड़ा तो दो अक्टूबर को इन्होंने सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस को सस्पेंड कर दिया और तीन अक्टूबर को पांच और पुलिस ऑफिसर को सस्पेंड कर दिया। मतलब दो या तीन अक्टूबर के लगभग पे इन सबको सस्पेंड कर दिया गया। अब यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज निकल के आ रही है वो ये है, The Uttar Pradesh government has employed the services of Concept PR, a public relation firm based in Mumbai that emailed press release to journalists all over India, including foreign correspondents working in the country, stating that the Hathras teenagers were not raped. यहां पे जो यूपी की सरकार है वो एक अलग से पीआर एजेंसी को हायर कर रही है इसलिए ताकि वो पीआर एजेंसी इनका प्रोपोगंडा फैलाए और जर्नलिस्ट को बताए, ना केवल इंडियन जर्नलिस्ट को कि फॉरेन जर्नलिस्ट को, कि ये जो चीज है ये एक्चुअली में रेप नहीं है, ये एक अटेम्प्ट है कुछ वेस्टेड इंटरेस्ट का कास्ट टेंशन को भड़काने के लिए और एडमिनिस्ट्रेशन को डीस्टेबलाइज करने के लिए। ओके, फिलहाल के लिए जो चार आपके आरोपी हैं, संदीप, रामू, लवकुश और रवि, जिसमें संदीप और लवकुश तो अठारह उन्नीस साल के और रामू और रवि बड़े हैं, इनको अटेम्प्ट टू मर्डर और गैंग रेप के चार्ज में बंद कर दिया गया schedule caste and schedule tribe prevention of atrocities act 1989 के अंदर। ओके, देखते हैं यहाँ पे क्या निकल के आता है। वैसे तो स्टेट गवर्नमेंट में और योगी आदित्यनाथ ने 25 लाख का कंपनसेशन बोला है और बोला है कि फैमिली में जूनियर असिस्टेंट, एक फैमिली मेंबर को जूनियर असिस्टेंट की जॉब दी जाएगी, एक घर अलॉट किया जाएगा इनको स्टेट अर्बन डेवलपमेंट एजेंसी के अंदर। तो ये सब चीजें मैटर्स को शांत करने के लिए की गई हैं, but in the first case ये मैटर होना ही नहीं चाहिए था, ये मैटर हुआ क्यों? तो जब आपके ऊपर प्रेशर पड़ा तब आप हर तरीके की चीजें इस फैमिली को दे रहे हो, नौकरियां दे रहे हो, पैसे दे रहे हो, घर दिलवा रहे हो, बट शुरुआत में आपने इस चीज को क्यों नहीं हैंडल की? इसका मतलब यह है कि ऐसे बहुत से इंस्टेंसेस होते हैं जिनको ठीक तरीके से देखा नहीं जाता है और बाद में अगर वो न्यूज में ऊपर उठ गए, जैसे ये केस उठ रहा है, तो आप वहां पे इस सब छोटे मोटे चीजें देके, चॉकलेट देके लोगों को शांत करने की कोशिश कर रहे हो, पीआर एजेंसी हायर कर रहे हो, अपना प्रोपोगंडा चला रहे हो, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का गलत इस्तेमाल किया जा रहा है, ऐसे इल्जाम लगाए जा रहे हैं। ये इल्जाम सही है या गलत है, इनको बताने की अथॉरिटी केवल जुडिशरी के पास है। एक और चीज, यहां पे एक और इल्जाम लगाया जा रहा है, जो हाथरस है वो एक रिजर्व्ड कॉन्स्टिट्यूएंसी है यूपी में। रिजर्व्ड कॉन्स्टिट्यूएंसी का मतलब आपको पता है ना कि हमारा जो पार्लियामेंट है या जो हमारा स्टेट लेजिस्लेचर है, वहां पे कुछ सीटें एससी और एसटी कास्ट के लोगों के लिए रिजर्व्ड है ताकि उनको भी रिप्रेजेंटेशन मिले। अभी यहाँ पे ये जो हाथरस की जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है, यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी के जो एमएलए है राजवीर दिलेर इस सीट पे हैं। इस डिस्ट्रिक्ट में, हाथरस डिस्ट्रिक्ट में पांच असेंबली सीट्स हैं और पांच में से चार भारतीय जनता पार्टी के पास हैं। और ये जो मिस्टर राजवीर दिलेर साहब हैं ये वाल्मीकि कम्युनिटी के हैं। तो आपको बड़ा अजीब लगेगा कि यार ये जो राजवीर दिलेर साहब हैं ये वाल्मीकि कम्युनिटी के हैं और ये बच्चे जिसका रेप हुआ है ये भी वाल्मीकि कम्युनिटी की है। ये जो राजवीर दिलेर साहब थे, इनके जो फादर थे किशन लाल दिलेर, ये भी भाई इस सीट से पहले एमएलए रह चुके हैं कल्याण सिंह की गवर्नमेंट के अंदर।
तो इनके ऊपर ये इल्जाम लगाया जा रहा है, राजवीर दिलेर जी के ऊपर ये इल्जाम लगाया जा रहा है कि ये भले हैं वाल्मीकि कम्युनिटी के, लेकिन ये सुनते ठाकुर कम्युनिटी की हैं। कभी ये किसी ठाकुर कम्युनिटी के लोग के घर के मिलने में जाते हैं तो अपना गिलास अलग से लेके जाते हैं, चूंकि वहां के गिलासों में इनको पानी नहीं मिलता है। ऐसा अब देखिए, ये तो इस आर्टिकल में लिखा है, जो आर्टिकल में लिखा है वो मैं आपको बता रहा हूं। बाद में राजवीर दिलेर साहब भी इसमें इन्वॉल्व हुए। इन्होंने बोला कि भाई दिल्ली हॉस्पिटल, सफदरजंग हॉस्पिटल तक पहुंचाने के लिए इस बच्ची को मेरा रोल रहा है। तो इस तरीके की बहुत सी चीजें निकल के आ रही हैं। अब ये केस हम लोग के सामने कैसे आया, इस चीज को समझना जरूरी है। ये केस हम लोग के सामने इसलिए आया कि जब ये चीजें होने लगी बहुत ज्यादा एक लिमिट के बाहर, तब भैया देश भर के जो लोग हैं सुनने लगे, तो यहाँ पे अपोजिशन थोड़ा स्ट्रांग हुआ। और कहीं ना कहीं दोस्तों देखिए, यहाँ पे ये बोला जा सकता है, कुछ एक ऐसा तबका है जो ये बोलेगा कि ये जो राहुल गांधी हैं, कांग्रेस के अपोजिशन लीडर हैं, ये वहां पे जा रहे हैं, प्रियंका गांधी वाड्रा जा रही हैं वहां पे, और आपके डेरेक ओब्रायन जो तृणमूल कांग्रेस के एमपी है वो वहां जा रहे हैं, ये लोग वहां क्या करने जा रहे हैं, ये लोग पॉलिटिक्स कर रहे हैं। कहीं ना कहीं इनका जाना जरूरी है, क्योंकि इनके जाने की वजह से ही आप इस न्यूज को इतना सुन रहे हो, नहीं तो जाने ऐसे कितने रेप होते होंगे, न्यूज बाहर ही निकल के नहीं आती होगी। तो जब इस तरीके की न्यूज निकल के बाहर आने लगी तो जो कांग्रेस प्रेसिडेंट है राहुल गांधी जी और उनकी जो बहन है जो कि कांग्रेस की जनरल सेक्रेटरी है प्रियंका गांधी जी, ये भाई हाथरस में ये जो फैमिली थी, जो विक्टिम फैमिली थी, इसके साथ मिलने की जाने की कोशिश करने लगे। इनके साथ और कांग्रेस के आला लीडर थे, इनको जाने से रोक दिया किसने? उत्तर प्रदेश की पुलिस ने। उत्तर प्रदेश की पुलिस ने बोला आप आगे नहीं जा सकते, अगर आप आगे जाओगे तो सेक्शन 144 का वॉयलेशन है, सेक्शन 144 ऑफ सीआरपीसी। इसकी न्यूज, इसकी जो वीडियो थी काफी वायरल हुई थी। तो जब ये बोला गया कि आप इस भीड़ को लगा के जाके वहां पे चीजें इंटाइज करने की कोशिश करोगे, भड़काऊ भाषण दोगे, कम्युनल सॉरी कास्ट टेंशंस को बढ़ाओगे, तो this is a violation of section 144 of CrPC. यहां पे राहुल गांधी जी ने बोला कि ठीक है, ये पूरी भीड़ मेरे साथ नहीं जाएगी, मुझे अकेले जाने दो, बट उनको अकेले भी नहीं जाने दिया गया। अब यहां पे सोचिए कि हमारे ये जो अपोजिशन के लीडर है इनको जाने से रोकने की कोशिश की जा रही, तो कहीं ना कहीं एक तबका ये बोल रहा है कि ये लोग वहां पे जाएंगे, भड़काऊ भाषण देंगे, इससे कास्ट टेंशन फैल सकते हैं। दूसरी तरफ आप अगर कास्ट टेंशन फैल सकते हैं तो उनको रोकने का एक दूसरा तरीका हो सकता है, आप इन लीडर्स को वहां पे जाने पे क्यों रोक रहे हो? और उसके बाद तो भाई आपके जो तृणमूल कांग्रेस के एमपी हैं डेरेक ओब्रायन और, और कुछ लीडर्स भी वहां पे जाने लगे, उनको भी ब्लॉक किया गया। और ये सब चीजें तब हुई हैं जब ये न्यूज सामने निकल के आई है कि फोर्सिबली क्रिमेट किया गया, पुलिस ने फोर्सिबली क्रिमेट किया बॉडी को रेप विक्टिम की। पूरे चांसेस हैं। अब आपने एक रेप विक्टिम की बॉडी को फोर्सिबली क्रिमेट कर दिया, उसको उसकी फैमिली तक नहीं दिया, एक बार उसको आखिरी बार देख लें, छू लें, ठीक है ना, क्योंकि फैमिलीज का तो इमोशनल इन्वॉल्वमेंट होता है ना, उनकी तो बेटी थी, बहन थी, तो वो तो एक बार उसको देखना चाहेंगे, लेकिन उनको देखे बिना ही आपने उसकी बॉडी को क्रिमेट कर दिया। क्यों कर दिया? यहाँ पे एक बहुत बड़ा इल्जाम लगाया जा रहा है कि एविडेंस को यहाँ पे दबाने की कोशिश की जा रही है। और यहाँ पे जो भी लीडर्स इन सारी चीजों के अगेंस्ट में प्रोटेस्ट कर रहे थे उनको उठा के जेल में डाल दिया गया या हाउस अरेस्ट कर दिया गया। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल एक पर्सन है जिसका नाम है चंद्रशेखर आजाद, ये प्रेसिडेंट है भीम आर्मी के। ये भीम आर्मी एक दलित राइट ऑर्गेनाइजेशन से जो उत्तर प्रदेश में काम करता है, इनको हाउस अरेस्ट में डाल दिया गया। ये गवर्नमेंट से डिमांड कर रहे थे विक्टिम के लिए। ये कुछ फोटोज हैं जो काफी वायरल हुई हैं, ये वीडियो काफी वायरल हुई है। जंतर मंतर पे भी धरना शुरू हो गया है। जब इस विक्टिम का क्रेमेशन हुआ उसके बाद हैदराबाद सॉरी इलाहाबाद हाई कोर्ट ने 1 अक्टूबर 2020 को सुओ मोटो कॉग्निजेंस लिया और बोला कि भाई हमको पूरी डिटेल रिपोर्ट दीजिए कि ये क्रेमेशन किस तरीके से कराया गया। यहाँ पे Prashant Kumar ADG law and order है, उन्होंने बोला कि भाई फैमिली की कंसेंट ली गई थी। अब यहाँ पे एक रिसेंटली और न्यूज निकल के आ रही है, ये बोला जा रहा है कि ये जो फैमिली, जो विक्टिम की फैमिली वाले हैं ना, इनका नार्को एनालिसिस टेस्ट कराओ। जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है वो विक्टिम की फैमिली के ऊपर इल्जाम लगा रहा है कि ये अपने स्टेटमेंट्स को बदल रहे हैं, इन्होंने शुरू में जो कहा और बाद में जो कहा उसको ये बदल रहे हैं। तो अब उल्टा विक्टिम की फैमिली के नार्को एनालिसिस टेस्ट होने की बात हो रही है, क्योंकि बहुत सी चीजें हुई हैं। कहीं ना कहीं विक्टिम की फैमिली के ऊपर भी एक आवाज उठाई जा रही, सवाल उठाया जा रहा है कि 14 सितंबर को, अगर 14 सितंबर को इस बच्ची का रेप हुआ था तो 22 सितंबर को क्यों बताया उन्होंने हॉस्पिटल को कि इसका रेप हुआ है? क्योंकि हॉस्पिटल के स्टाफ ने तो यही बताया कि इन्होंने हमको 22 सितंबर को बताया कि इसका रेप हुआ। हॉस्पिटल का स्टाफ बोल रहा है कि अगर हमको पहले बता दिया होता तो हम पहले फॉरेंसिक एग्जामिनेशन कर लेते, लेकिन हमको पहले बताया ही नहीं गया। तो कहीं ना कहीं अब पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन बोल रहा है कि इनका नार्को एनालिसिस टेस्ट कराओ। तो अब यहाँ पे हाई कोर्ट में बहुत सारे लोग पिटीशन कर रहे हैं कि भैया आप विक्टिम की फैमिली का नार्को एनालिसिस टेस्ट क्यों करा रहे हो। तो बहुत सी चीजें यहाँ पे चल रही हैं, बहुत जबरदस्त इस चीज के ऊपर पॉलिटिक्स चल रही है। और इस पॉलिटिक्स के बीच में जो योगी आदित्यनाथ जी हैं, जो यूपी के चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने बोला कि ठीक है भाई आप सीबीआई इन्वेस्टिगेशन करा लो इस केस में, सबसे बेटर रहेगा सीबीआई इन्वेस्टिगेशन। खुद योगी आदित्यनाथ साहब जी ने बोल दिया कि सीबीआई इन्वेस्टिगेशन करवाइए। विक्रांत वीर को सस्पेंड कर दिया गया। देखिए ये सब तो सस्पेंशन को आप उतना मत देखें, क्योंकि जब भी इस तरीके का कोई कांड होता है तो सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट ऑफिशियल्स को सस्पेंड किया जाता है, वो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अभी रेप लॉज इन इंडिया की बात करिए तो section 375 of the Indian Penal Code और section 376 of the Indian Penal Code काम हो जाता है। Section 375 of the Indian Penal Code में यह बता के रखा गया है कि एक्चुअली में रेप है क्या। तो रेप यह है कि अगर आप किसी वुमेन के साथ इंटरकोर्स करते हैं without her will, without her consent, okay, उसको डरा धमका के अगर करते हैं, ओके, अगर आप उसके हस्बैंड नहीं हैं और वो आपके साथ इंटरकोर्स कर रही है सोच के कि आप उसके हस्बैंड नहीं है, बट आपने ऐसी कोई कंडीशन क्रिएट कर दी है जहां पे आप उसको ये बिलीव करा रहे हो कि आप उसके हस्बैंड है और इंटरकोर्स कर रहे हो, तो भी ये रेप की परिभाषा के अंदर आएगा। तो ये जो रेप की परिभाषा है ये सेक्शन 375 के अंदर लिखी है। सेक्शन 376 के अंदर पनिशमेंट दे रखा है रेप का।
यहाँ पे कुछ एक क्लॉज भी दे रखा है, एक्सेप्शन दे रखा है सब सेक्शन 2 में, लेकिन ये बोला गया है कि देखिए रेप की सजा 7 साल से कम की नहीं होगी, 10 ईयर तक भी एक्सटेंड की जा सकती है और पूरा आपको आजीवन कारावास भी दिया जा सकता है अगर आपने 12 साल से कम की लड़की का रेप किया है या आपने किसी एक ऐसी वुमेन का रेप किया है जो आपकी खुद की वाइफ नहीं है। और अगर आपने 12 साल से ज्यादा की बच्ची का रेप किया है या अपनी खुद की वाइफ का रेप किया है, यानी आपके ऊपर मैरिटल रेप के चांसेस चार्जेस लगे तो उस केस में आपको 2 साल तक की सजा दे सकती है, फाइन हो सकता है या 2 साल की सजा और फाइन दोनों हो सकता है। तो ये कुछ नियम कानून है रेप से रिलेटेड जो सेक्शन 376 के अंदर लिखे हैं। आपको नियम कानून को एग्जाम में कोट करने की जरूरत नहीं, वो तो मैंने आपको समझाने के लिए बता दिए। पनिशमेंट ऑफ रेप में आप ये याद रखिए कि section 375 in the Indian penal code बताता है कि एक्चुअली में रेप की परिभाषा क्या है और 376 के अंदर लिखा है कि रेप की सजा क्या है। अगर इंडिया में रेप केसेस की बात करिए, कोई नई चीज नहीं है। नवंबर 1973 में एक बहुत अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ। अरुणा शानबाग जी, जो कि एक 26 साल की यंग नर्स थी मुंबई हॉस्पिटल में, इनका एक वार्ड अटेंडेंट जिसका नाम था सोहन लाल भारत वाल्मीकि, उसने रेप कर दिया और इनको इतनी चोट आई उसमें कि ये कोमा में चली गई। ये आप 40 साल कोमा में रही और 2015 में इनकी मृत्यु होगी। सोचिए कैसी जिंदगी जी इन्होंने। ओके, और वो पर्सन शायद बाद में छूट गया था, उसको फांसी की सजा नहीं हुई थी। 1995 में भनवारी देवी नाम की एक लेडी थी जो कि वुमेन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट राजस्थान में काम कर रही थी। 1992 में इनका रेप हुआ, जो एक्यूज्ड पर्सन थे उनको छोड़ दिया गया। इनके रेप के अगेंस्ट में जो बवाल हुआ उसके चलते विशाखा गाइडलाइंस आई। विशाखा गाइडलाइंस में यह बोला गया कि वर्क प्लेस पे वुमेन का सेक्सुअल हैरेसमेंट को किस तरीके से चेक किया जाए। तो क्या है Vishakha guidelines for a set of procedural guidelines for use in India in cases of sexual harassment. They were promulgated by the Indian Supreme Court in 1997 and were superseded in 2013 by Sexual Harassment of Women at Workplace Prevention, Prohibition and Redressal Act 2013. तो भैया ये विशाखा गाइडलाइंस, ये 1995 भनवारी केस, 1973 अरुणा शानबाग केस और फिर विशाखा गाइडलाइंस को इनकॉर्पोरेट करके क्या बनाया गया, 2013 का sexual harassment of women at workplace prevention prohibition and redressal act. ये सारे केसेस को अपने दिमाग में बेसिक आइडिया रखिए, किसी आंसर में कोट करने में आपको काम आ सकते हैं। दिसंबर 2012 में निर्भया केस हुआ था, सबको पता है इस केस के बारे में, मुझे आपको अलग से बताने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे 4 लोगों को अभी 20 मार्च 2020 को तिहाड़ में फांसी की सजा दी गई है। एक ने पहले ही अपने आप को मार लिया था ट्रायल के दौरान, और एक जो कि इसमें आप कह सकते हो कि जुवेनाइल था, 18 साल से उसकी कम की उम्र थी, उसको 3 साल के रिफॉर्म के बाद छोड़ दिया गया। 28 नवंबर 2019 को एक वेटनरी डॉक्टर का हैदराबाद के फ्लाईओवर के नीचे शायद रेप हुआ था, तो वहां पे 4 पर्सन्स को अरेस्ट किया गया। बाद में सुनने में यह आया कि वो भागे, उनका इनकाउंटर कर दिया गया। अब उन्होंने सच में रेप किया था नहीं किया था पता नहीं चला, किसी भी तरीके की इंक्वायरी नहीं हुई, केस नहीं चला, सीधे इनकाउंटर हुआ, सीधा इंसाफ हुआ, सही हुआ गलत हुआ पता नहीं। उसके आगे 5 दिसंबर 2019 को एक 23 साल की जो रेप विक्टिम थी, जिनका कुछ लोगों ने रेप किया था, वो अपना ही केस लड़ रही थी कोर्ट केस में, कोर्ट जा रही थी, बीच में ही इनको जला दिया गया। और फाइनली अब ये केस हमें देखने को मिल रहा है हाथरस रेप केस। तो कहीं ना कहीं हमारे यहाँ पे जो रेप लॉस हैं उनको आप कितना भी स्ट्रिक्ट कर लो, रेप कम होते नजर नहीं आ रहे। अगर आप ऑफिशियल डाटा की बात करो रेप की, तो ऑफिशियल डाटा को मेंटेन कौन करता है रेप के इंडिया में? National crime records bureau. In fact crime के सारे रिकॉर्ड्स ये नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो ही मेंटेन करता है। इंडिया में बहुत सारे केस अनरिपोर्टेड जाते हैं, लेकिन रिसेंटली चूंकि लोगों की अवेयरनेस रेप केसेस को लेकर बढ़ रही है, सोशल मीडिया स्ट्रांग हो रहा है, तो अब रेप केसेस की रिपोर्टिंग ज्यादा हो रही है। और इस चीज में सरकार ने एक बहुत अच्छा स्टेट मतलब स्टेप लिया है। सरकार ने बनाया है creation of national database on sexual offenders. 30 सितंबर 2018 को इस एनडीएसए को लॉन्च किया गया। इस डाटाबेस में उन ऑफेंडर्स के नाम है जिनके ऊपर रेप चार्जेस हैं, गैंग रेप के चार्जेस हैं, पॉक्सो के चार्जेस हैं। क्या है ये? Protection of children from sexual offences act और ईव टीजिंग के चार्जेस। तो इनके ऊपर जिस तरीके के चार्जेस लगे हैं और अगर इनको कन्विक्टेड माना गया है, गिल्टी माना गया है, तो एक प्रॉपर डाटा है इनका किसमें? National database on sexual offenders को। ये डाटाबेस जनरल पब्लिक को अवेलेबल नहीं है, जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज है केवल उनको अवेलेबल है। अब देखिए यहां पे एक ट्रेंड सा बनता नजर आ रहा है। ट्रेंड ये बनता नजर आ रहा है कि रेप केसेस की रिपोर्टिंग तो हो रही है बट उनका प्रोसिक्यूशन नहीं हो रहा है। तो कहीं ना कहीं जिन लेडीज का रेप होता है वो रेप को रिपोर्ट करती हैं बट उनका प्रोसिक्यूशन नहीं होता। कहीं ना कहीं वो केसेस आगे जुडिशरी में लटक जाएंगे या फिर उन लोगों को छोड़ दिया जाएगा। तो ये एक बड़ा डेंजरस ट्रेंड सा बनता नजर आ रहा है और पॉलिसी मेकर्स को इस ट्रेंड पे ध्यान देने की जरूरत है कि अगर रिपोर्टिंग बढ़ रही है रेप की तो कहीं ना कहीं आपको प्रोसिक्यूशन भी बढ़ाना है, बट हाँ उन केसेस को भी सेग्रीगेट करने की जरूरत है जहां पे एक लेडी किसी आदमी से बदला निकालने के चक्कर में उसका झूठा इल्जाम फंसाए, तो उस तरीके की चीजों को भी बहुत सेंसिटिवली हैंडल करने की जरूरत है। ओके, तो ये था पूरा एनालिसिस दोस्तों। I hope आपको कुछ समझ में आ गया होगा। Thank you for watching, have a great day.